आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Students, let's start the question. और हमारा क्वेश्चन कहता है कि घड़ी के स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा है। ए यांत्रिक ऊर्जा, बी ऊष्मा ऊर्जा, सी प्रकाश ऊर्जा, डी विद्युत ऊर्जा। इसमें से कौन सा सही है? देखिए, घड़ी का स्प्रिंग हो या कोई भी स्प्रिंग हो, अगर मैं उसका एक चित्र बना के आपको समझाता हूँ। सपोज ये एक दृढ़ आधार है और यहाँ से ऐसे करके ये स्प्रिंग जुड़ी हुई है और यहाँ पे हमने उसमें कुछ एक मास, एक द्रव्यमान बाँध दिया है, ठीक है, इसको रोकने के लिए। ये एम द्रव्यमान का है, ठीक है, आ द्रव्यमान कह लीजिए इसको, आ द्रव्यमान का है। अब देखिए, सीधी सी बात है कि अगर इसको मैं बढ़ाता हूं या घटाता हूं, इसको बढ़ाने का मतलब है इसको खींच के मैंने इतना लंबा कर दिया, ठीक है, और या तो इसे दबा के मैंने इतना छोटा कर दिया। इन दोनों ही स्थिति में क्या होता है कि मैं, कि हम इसे एक जगह पर रोक दे रहे हैं तो इसमें कुछ ऊर्जा संचित हो जाती है और वो ऊर्जा इस स्प्रिंग की स्थिति के कारण होती है, स्थिति के कारण होती है क्योंकि वो रुकी हुई है, ठीक है, दबी हुई है, रुकी हुई है। इस वजह से इसमें जो ऊर्जा उस समय संचित होती है, अगर हम इसे यहाँ पे छोड़ दें तो ये आगे पीछे इस तरह से कुछ मूव करेगी, पहले इधर जाएगी, फिर इधर आएगी, फिर इधर जाएगी, ठीक है, फिर इधर जाएगी। इस वजह से इसमें हम कह सकते हैं कि इसमें जो ऊर्जा है वो इसकी स्थिति के कारण, इसके रुके हुए के कारण है, तो वो ऐसी ऊर्जा कहलाती है यांत्रिक ऊर्जा, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा, क्योंकि एक तरह का यंत्र है जो रुके होने के कारण अपनी ऊर्जा को संग्रहित कर रहा है। बाकी की जो ऊर्जा के ऑप्शंस इसमें दे रखे हैं, विकल्प दे रखे हैं, ऊष्मा ऊर्जा ये कहीं पे भी यूज नहीं हो रही है, प्रकाश ऊर्जा ये भी कहीं नहीं यूज हो रही है, विद्युत ऊर्जा ये भी कहीं नहीं यूज हो रही है, इसलिए इसका सही ऑप्शन होगा ए यांत्रिक ऊर्जा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।